Vivian Dsena को मिला Reality check, Ekta Kapoor ने बताई विवियान को सच्चाई, विवियान का सच आया सबके सामने। जी हां दोस्तों, Bigg Boss 18 weekend ka vaar पे Ekta Kapoor Vivian Dsena की जम के क्लास लगाती हुई नजर आएंगी, या फिर ये कहें कि एक Reality check विवियान को दिया है। विवियान की सबसे बड़ी दिक्कत, जो ऑडियंस को सबसे बड़ी प्रॉब्लम है विवियान से, वो ये है उनका एटीट्यूड। जो एटीट्यूड कब एरोगेंस में बदल जाता है ये विवियान खुद भी समझ नहीं पाते हैं। और अब बता दूं मैं आपको, Ekta kapoor वो प्रोड्यूसर है जिन्होंने Vivian Dsena को इंडस्ट्री में ब्रेक थ्रू दिया था, जिन्होंने विवियान को सबसे पहले लॉन्च किया था। तो विवियान की सबसे पहली प्रोड्यूसर यहां पे आई हैं Vivian Dsena को Reality check देने के लिए। Ekta kapoor ने कहा कि अगर तुमने 10-15 साल इंडस्ट्री में काम किया है तो कौन सा तीर मार लिया, खुद के लिए ही काम किया ना, दूसरों पे कोई एहसान किया है तो इतना ओरा, इतना एटीट्यूड, इतना एरोगेंस लेके क्यों चलते हो कि मैं तो कहीं का शहंशाह हूं। एकता ने बताया कि आपसे पहले भी लोग बिग बॉस में आए हैं, अगर आप इतने टाइम के बाद बिग बॉस में आए हो तो उस शो को, उस प्लेटफॉर्म को इज्जत दो, रिस्पेक्ट करो और आपके पॉइंट ऑफ व्यूज, आपके ओपिनियंस घर के हर एक मुद्दे में दिखने चाहिए। एकता ने यहाँ पे डायरेक्ट सवाल किया कि विवियान आप वॉकआउट क्यों करते हो, आपकी बातें, आपके पॉइंट ऑफ व्यूज जो होते हैं, जो कि अच्छे होते हैं, जो आप इधर उधर Avinash, ईशा और एलिस को देते हो, वो पॉइंट ऑफ व्यूज आप रजत के सामने क्यों नहीं रखते हो, वो पॉइंट ऑफ व्यूज आप शिल्पा, करण के सामने क्यों नहीं रखते हो, आप खुल के बाहर क्यों नहीं आ रहे हो। तो Ekta kapoor ने कहीं ना कहीं Vivian Dsena को Reality check दिया है और ये सबसे बड़ा इन्फो है कि भाई ऑडियंस जो है वो कहीं ना कहीं विवियान के एटीट्यूड को, जो कि कब एरोगेंस में बदल जाता है, विवियान को खुद पता नहीं लगता। अगर विवियान में कमी है तो उस एटीट्यूड को सुधारने की कमी है। और अब Ekta kapoor ने डायरेक्ट उसी पॉइंट पे वार किया है, उसी पॉइंट पे चोट की है। देखना ही होगा कि विवियान इसे कैसे लेते हैं। दोस्तों क्या आपको भी लगता है कि विवियान में एरोगेंस प्रॉब्लम है? एकता ने विवियान की जो क्लास लगाई है इसके बारे में आप क्या सोचते हो, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे जरूर बताओ। weekend ka vaar की अपकमिंग अपडेट, सारी लेटेस्ट न्यूज को सबसे पहले जानने के लिए अभी सब्सक्राइब करो इस चैनल को और बेल आइकन को जरूर दबाओ।